नमस्कार दोस्तो प्रियांका दा किच्चन क्यूइन में आपका स्वागत है आज हम सीखेंगे आलू के क्रिस्पी लच्छे पकोड़े बनाना अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेयर करें और बैल आइकोन को प्रेस करें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें इसके लिए हमें चाहिए चार अलू एक प्याज 200 ग्राम बेशन थोड़ा बारी कटा हुआ धनिया पत्ता थोड़ा गरम मसाला थोड़ा नमक अजवायन हल्दी पावडर लाल मिर्च पावडर एक छोटा ठुकड़ा प्याद रख 6-7 कलिया लसुन दो बारी कटे हुए हरी मिर्च थोड़ा पानी और रिफायंड तेल आप रिफायंड तेल की जगेश में सरसुका तेल का यूज भी कर सकते हैं इसके बाद में हम आलू को साप पानी से वोस कर लेंगे वोस करने के बाद में हम इनका छिलका उ तारने के बाद में आलू और प्याज को हम पतले और लंबे सलाइस में कट कर लेंगे आप जितना पतला और लंबा सलाइस में कट कर सकते हों उनको कर सकते हैं इस परकार से हमने आलू प्याज को पतले और लंबे सलाइस में कट कर लिया है आप देख सकते हैं इसी परकार से आप भी इनको कट करके तैयार कर सकते हैं, इसके बाद में हम इसमें नमक डालेंगे, गरम मसला डालेंगे, अजवायन डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्स पाउडर डालेंगे, और धनिया पता डालेंगे, इसके बाद में हम इसमें हरी मिर्स डालेंगे, और skip भी कर सकते हैं, इस परकार से हम इनको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे या फिर आप इसको बारिक बारिक काट लें इसके बाद में हम इनको अच्छे से मिलाएंगे जिससे इसमें पानी रिलिज हो जाएगा आप देख सकते हैं, इनको हम बिना बेसन डाले ही पहले 4-5 मिनट इस परकार से मिलाएंगे मसाला अच्छे से मिलाने के बाद में हम इसमें थोड़ा थोड़ा बेसन डालेंगे और उसको भी अच्छे से मिलाते जाएंगे बेसन हमें एक साथ नी डालना है और उसको भी इसी परकार से अच्छे से मिलाएंगे इसके बाद में हम बचा हुआ बेशन भी इसमें डालेंगे और उसको भी अच्छे से मिला लेंगे इसके बाद में हम इसमें एक टेबल स्पून पानी डालेंगे और उसको भी अच्छे से मिला लेंगे अगर आपको जरूरत पढ़े तो आप इसमें पानी का इस्तेबाल कर सकते हैं नहीं तो आप इसको वैसे भी बना के तैयार कर सकते हैं इस परकार से हम इन सब को अच्छे से मिला लेंगे इसके बाद में हम इसमें एक टेबल स्पून गरम तेल की डालेंगे दियान रखें तेल आप इसमें गरम ही डालें इस परकार से हम इसमें एक टेबल स्पून गरम तेल की डालेंगे और उसको बेच्छे से मिला देंगे इसके बाद एक पैन में हम तेल गरम कर लेंगे तेल मीडियम गरम होने के बाद में हम इसमें इस परकार से पकोड़े फ्राई करने के लिए थोड़ा थोड़ा मिसरन डाल लेंगे और इसको हम low medium flame पे ही पकाएंगे अगर हम इसको direct high flame पे पकादेंगे तो पकोड़े अंदर से कच्चे रजाएंगे और बाहर से वो पक्यों ही दिखेंगे इस परकार से हम इसको low medium flame पे dark brown color आने तक fry कर लेंगे इसी परकार से हम इसको एक tissue paper के उपर निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए पकोड़े भी इसी परकार से fry कर लेंगे यहां आप द्यान रखें अगर इसको low flame पे पकाएंगे तो पकोड़े ज़्यादा तेल पी जाएंगे अगर इसको high flame पे पकाएंगे तो बाहर से पक जाएंगे और अंदर से वो कच्चे रजाएंगे इसलिए आप इसको low medium flame पे ही पकाएं और इसी परकार से हम बाकी के बचे हुए पकोड़े भी बना के तयार कर लिए हैं आलू प्याज के क्रिस्पी और लच्छा पकोड़े बना के हमने तयार कर लिए हैं ये बेहदी सांदार और क्रिस्पी बन के तयार होते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इनको एक बर घर में जुरू ट्राइ करें ये पकोड़े सबको बहुत पसंद आते हैं इनको आप चाय के साथ टोमेटो कैचप के साथ हरी चटनी के साथ किसी के साथ भी सर्वे कर सकते हैं या फिर इनको कोई किट्टी पाटे में भी आप बना के एंजोई कर सकते हैं अगर आप चेनल पे नए हैं तो चेनल को लाइक करें सिस्क्राइब करें सेयर करें और बैल आइकोन को प्रेस करें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे है